आज मैं बात कर रहा हूँ जॉइंट्स की फिके जॉइंट्स हमारी बोडी में एक मेन रोल प्ले करते हैं अगर कोई भी जॉइंट जो है हमारी बोडी का अगर वो प्रपरल वर्क नहीं करता है वहाँ पेन होती है तो हमारे लिए अपनी लाइफ वो कॉंफरेबल लाइफ न तो मतलब आपके बोडी में फैट बढ़ना शुरू हो जाएगा मुटापा आ गया तो मतलब कई बिमारियों का रास्ता बना दिया आपने तो मतलब एक नी पेन से बहुत सारी प्रॉलम्स आने स्टार्ट हो जाती है अब नी पेन होती क्यों है लिए क्या होता है कि हमारी ज आपसमें टक्राने नहीं देता है और एक फ्लेक्सिबिलिटी बना के रखता है लेकिन क्या होता है कि इस प्लूड को बने रहने के लिए हल्दी बना रहने के लिए इस काकलेज को हल्दी बने रहने के लिए कुछ नुट्रिशन के रिक्वार्मेंट होती है जैसे कि लगातार कम ही चली जाएए पैस्टिस अध फर्टी लेटर लगातार खाते चले जा रहे हैं और नुट्रीशन्स को कम करते चले जा रहे हैं जिसकी वरजे से क्या होता है कि वह जो आप देखिये कि जब पेन आएगा वहाँ पे तो मतलब इंजरी होगी तो मतलब आपे इंपलामेशन भी होगी अब इनिफलामेशन हो गई है तो वहाँ पे क्या होगा की इंफलामेशन के कारण कोई भी ब्लड के दुटरू ट्रेवल करके वहां तक पहुच नहीं बा रहा है अब जो रहत जाओ है, कोई बी चीज है उसको रिकावर करने के लिए तो आपको क्या चाहिए? नुट्रिशन चाहिए हैं जो नी पेन में बहुत जादा सपोर्ट करते हैं जैसिक एक तो है सीवक्थान टर्मरीक ओल इसमें क्या कि साथ साथ टर्मरीक ओल को यूज किया गया है हल्दी का तेल आपको जैसिक मैंने पहले वीडियो में भी बताया है कि हमारे बॉली के अंदर जो इंफलामेशन आती है उसको कम करने में ओमेगा-3 बहुत जादा सपोर्ट करता है तो मतलब अगर आप सीवक्थान जूस पी रहे हैं तो मतलब उसके अंदर आपको ओमेगा-3 मिल रहा है साथ में टर्मरीक ओल यानि हल्दी का तेल अपने आप में एंटी इंफलामेटरी बहुत ही जादा आपके जो नीज के अंदर इंफलामेशन आ गई है उसको ओमेगा-3 और टर्मिकोईल दोनों मिलकर कम कर देते हैं अब क्या इंफलामेशन कम हो जाएगा तो वहां पर बलड जाना स्टार्ट हो जाएगा और साथ ही साथ साथ ही हमारी कंपनी वायसेश ने एक प्रड़क और दिया है में और्थोसाइश कैसू और्थोसाइश क्या है और्थोसाइश के अंदर कुछ ऐसे आयरवेदिक इंग्रेडेट्स इस्तेमाल किये गए हैं जो उस फ्लूड को बहुत तेजी से दुबारा बनने में सपोर्ट करता है अब सोचे कि वह फ्लूड अगर तेजी से द दिया है और्थोसाइश पेन ओयल आप रात को सोते वकि अपने जॉंट्स के अपर और्थोसाइश पेन ओयल की अगर अलकी मसाज करके सोजाते हैं तो उससे क्या होगा कि महां पे इंप्लामिशन भी कम होगा और पेन में भी आपको आराम मिलेगा तो मतलब यह तीनों उसके लिए आपको calcium की ज़रूर्ट पड़ेगी, तो मतलब आप अगर इन चारों चीजों का इस्तेमाल करते हैं, C-buckthorn with Terminicoil, दूसरा है orthosash capsule, तीसरा है orthosash pain oil, और चोथा है हमारा calcium, तो मतलब आपको ये चार चीजों का combination एक healthy joints बनाने में support करता है,